Hello everyone, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और यहां पर आज हम Class 12 के Accounts पढ़ रहे हैं जिसमें हम change in profit sharing ratio को समझ रहे हैं। इसके अंदर आने वाला topic accounting of reserve and accumulated profit and loss के investment fluctuation reserve को आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ। Investment fluctuation reserve क्या होता है, इसका मैंने आज एक सेपरेट video बनाया है। Accounting for reserve and accumulated profit and loss का मैं अलग video बना चुकी हूँ। ये video, video नंबर 4 का, video 4 का part c है। Part ए था accumulated profit and loss and accounting of reserve का इंट्रोडक्शन। Part बी में मैंने बताया था workman compensation reserve and part c में मैं समझा रही हूँ investment fluctuation reserve. यदि पहले वाले video देखना है तो आप प्लेलिस्ट में चले जाना और देख लेना। चलिए मैडम, अब ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से स्टार्ट करते हैं, समझते हैं कि investment fluctuation reserve क्या होता है। जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में भी बताया था कि फर्म जब भी स्टार्ट होती है या मिड में कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करती है, ठीक है। सपोज उसने शेयर मार्केट में कोई इन्वेस्टमेंट कर दिया या कोई एसेट्स को खरीदने में कोई इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब जब वो इन्वेस्टमेंट कर रही है उसमें fluctuation तो होगा, उसकी वैल्यू बढ़ भी सकती है, उसकी वैल्यू कम भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। उससे बचने के लिए वो क्या करती है, एक Reserve बना देती है। वो क्या कहलाता है, investment fluctuation reserve. उसमें वो थोड़ा सा पैसा डाल देती है कि यदि इस इन्वेस्टमेंट में किसी तरह का कोई fluctuation हुआ तो इससे हम, इस Reserve से हम पैसा निकाल कर उसमें पूरा कर देंगे, ठीक है। या ये नुकसान भी हो सकता है, फ़ायदा भी हो सकता है। फ़ायदा होगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि नुकसान होगा तो investment fluctuation reserve से पैसा निकाल कर उसे पूरा कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे क्वेश्चन है, क्वेश्चन में बैलेंस शीट बनी हुई आएगी, यहाँ पर एसेट साइड लिखा हुआ आएगा, ठीक है ना। ये कौन सी है, एसेट साइड। यहाँ पर एसेट साइड लिखा हुआ आएगा इन्वेस्टमेंट और यहाँ पर आएगा investment fluctuation reserve, ठीक है। अब ये लायबिलिटी साइड हो गई और ये एसेट साइड हो गई। अब हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट है हमारा वो है 1 लाख का, ठीक है। इन्वेस्टमेंट हमारा कितने का है, 1 लाख का है, और जो investment fluctuation reserve है वो 20,000 का है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट है 1 लाख का और investment fluctuation reserve है 20,000 का। इसका क्या मतलब है, हमने जो इन्वेस्ट किया है या कोई एसेट्स खरीदी है या कोई हमने शेयर खरीदा है तो वो कितने का खरीदा है? एक लाख का। और Reserve बनाया है बीस हज़ार का कि यदि बीस हज़ार तक का नुकसान हो जाता है तो हम इस Reserve से पूरा कर लेंगे। ठीक है, यदि इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू एक लाख से कम होकर एटी थाउजेंड हो जाती है तो बीस हज़ार का नुकसान हो जाएगा, तो वो हम इस Reserve से निकाल कर पूरा कर लेंगे। इसलिए हमने ये बीस हज़ार रुपये का Reserve बनाया है। इसे ifr भी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब यहाँ पर तीन कंडीशन बनती है। पहली कंडीशन कहती है market value is equal than the book value. ठीक है, अब इसका क्या मतलब है? Market value is equal than the book value, मतलब जो इन्वेस्टमेंट किया है कितने का किया है? एक लाख का। एक लाख का क्या है, तो ये क्या हो गई इसकी बुक वैल्यू, क्योंकि इतने का हमने इन्वेस्टमेंट किया था। और अभी इस समय जब profit sharing ratio change हो रहा है, इस समय जो मार्केट वैल्यू है उस एसेट्स की या उस शेयर की, वो सेम एक लाख रुपए ही है। ठीक है, जब हम अपना profit sharing ratio change कर रहे हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें कब कर रहे हैं, जब रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म हो रहा है, profit sharing ratio change हो रहा है, तो हमने एक लाख का इन्वेस्टमेंट किया था और मार्केट वैल्यू भी एक लाख ही है। तो अब भैया ये जो बीस हज़ार रुपये हैं इनका तो कोई यूटिलाइजेशन ही नहीं हुआ, इसको कोई कहीं पर हमें करने की ज़रूरत ही नहीं है। जो इन्वेस्ट किया था उतनी ही मार्केट वैल्यू है, ना लॉस है ना प्रॉफिट है। तो अब ये जो बीस हज़ार रुपये हैं इसका क्या होगा, इस बीस हज़ार रुपये के Reserve को जो भी पार्टनर है वो आपस में बांट लेंगे। हम यहाँ सपोज कर लेते हैं कि ए और बी दो पार्टनर हैं और इनका ओल्ड profit sharing ratio है वन इज टू वन। ठीक है ना, ये क्या है, ओल्ड profit sharing ratio. और यहाँ पर जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा investment fluctuation reserve का, वो ओल्ड profit sharing ratio में ही होगा। तो भैया यहाँ पर मैं क्या लिख देती हूँ, investment fluctuation reserve account debit to A's capital account to B's capital account. ठीक है, अब ए और बी दोनों में ये बीस हज़ार कैसे बढ़ जाएंगे उनके पुराने profit sharing ratio में, मतलब दस हज़ार और दस हज़ार। ये क्या किसके पैसे हैं, investment fluctuation reserve के। तो ये तो हो गई पहली कंडीशन, जब market value is equal than the book value, मतलब मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू बराबर है। ठीक है ना, ये पहली कंडीशन हो गई। अब इसमें दूसरी कंडीशन आएगी, क्या कंडीशन आएगी मैडम दूसरी, when market value is lower than the book value, is lower than the book value. ठीक है ना, ये बोल रहे हैं कि जो मार्केट वैल्यू है वो बुक वैल्यू से कम है। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, ये सेकंड कंडीशन है, when market value is lower than the book value. मतलब क्या है कि मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू से कम है। तो अभी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कितने का है, एक लाख का, तो बुक वैल्यू तो हमेशा सेम ही है, मार्केट वैल्यू है अभी पहली कंडीशन में, ठीक है ना, यहाँ पर लिखूंगी मैं A, when fall value is lower than the investment fluctuation reserve. ठीक है, जब fall value investment fluctuation reserve से कम गिरी है, investment fluctuation reserve है बीस हज़ार का, हम सपोज कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू इस समय हो गई है नब्बे हज़ार। ठीक है, कितनी हो गई है, नब्बे हज़ार। एक लाख का इन्वेस्टमेंट था, एक लाख की बुक वैल्यू थी, आज उसकी मार्केट वैल्यू हो गई है नब्बे हज़ार और investment fluctuation reserve है बीस हज़ार का। When fall value is lower than the investment fluctuation reserve, तो मैं माइनस करके देखूंगी, एक लाख में से जब मैं नब्बे हज़ार माइनस करके देखूंगी तो सिर्फ मुझे दस हज़ार का नुकसान हुआ है। Investment fluctuation reserve मेरे पास बीस हज़ार का है, नुकसान मेरा सिर्फ दस हज़ार का हुआ है। तो अब मैं ये दस हज़ार यहाँ से ले लूँगी और अभी भी मेरे investment fluctuation reserve में दस हज़ार रुपये रहेंगे। तो ये दस हज़ार रुपये कहाँ चले जाएंगे, पार्टनर्स के पास, वो अपने घर ले जाएंगे। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे इस कंडीशन में, investment fluctuation reserve account debit to investment account to A's capital account to B's capital account. ठीक है, investment fluctuation reserve कितने का है, बीस हजार का है। इन्वेस्टमेंट में जो वैल्यू गिरी है वो कितनी गिरी है, दस हजार गिरी है, क्योंकि पहले एक लाख का इन्वेस्टमेंट था और अभी मार्केट वैल्यू नब्बे हजार है, तो दस हजार वैल्यू, सिर्फ दस हजार वैल्यू कम हुई है। तो दस हजार यहाँ से ले लिया हमने और दस हजार इन्वेस्टमेंट में डाल दिया जो वैल्यू गिरी थी। अब जो बचा हुआ दस हजार है उसे दोनों पार्टनर्स अपने घर ले जाएंगे, पाँच पाँच हजार रुपये अपने पास ले जाएंगे। ठीक है, ये पहली कंडीशन हो गई, when fall value is lower than the investment fluctuation reserve. ठीक है, इसे नोट करा आपने। अब दूसरी कंडीशन बी क्या होगा इसमें, बी कंडीशन ये कहेगी when fall value is equal to investment fluctuation reserve. इसका क्या मतलब है कि इन्वेस्टमेंट एक लाख का था, मार्केट वैल्यू हो गई अस्सी हजार, मतलब कितनी वैल्यू गिर गई, एक लाख में से जब मैं अस्सी हज़ार माइनस करूंगी तो बीस हज़ार गिर गई। बीस हज़ार का ही investment fluctuation Reserve था, बीस हज़ार ही वैल्यू गिर गई, तो ये पूरा का पूरा बीस हज़ार रुपये कहाँ से, investment fluctuation Reserve से इन्वेस्टमेंट में चला जाएगा और पार्टनर्स को कुछ भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी, investment fluctuation reserve account debit to investment. ठीक है, पूरा पैसा कहाँ चला गया, इन्वेस्टमेंट में, क्योंकि भैया बीस हजार रुपये वैल्यू गिर गई थी ना, equal, equal to investment fluctuation reserve, मतलब जितना हमने investment fluctuation Reserve बनाया था उतनी ही वैल्यू गिर गई, बीस हजार रुपये कम हो गई ना, तो बीस हजार पूरे का पूरी भरपाई उसने इससे कर ली। तो यहां पर क्या लिखूंगी मैं, बीस हजार और बीस हजार। क्लियर हुआ? ये हो गई इसकी कौन सी कंडीशन, ये हो गई इसकी बी कंडीशन। अब इसमें एक कंडीशन और है, क्या है कंडीशन एक और, सी। सी कंडीशन कहती है when fall value is more than to investment fluctuation reserve, मतलब यदि मार्क इन्वेस्टमेंट कितने का किया था, एक लाख का किया था, मार्केट वैल्यू हो गई सत्तर हजार रुपए। ठीक है, जो वैल्यू गिरी है वो सत्तर हजार, सेवेंटी थाउजेंड रुपीज गिर गई, तो वन लाख में से जब मैं सेवेंटी थाउजेंड माइनस करूंगी तो कितना आएगा, थर्टी थाउजेंड आएगा। Investment fluctuation Reserve कितने का है, बीस हजार का है, लेकिन वैल्यू तीस हजार रुपये गिर गई है, तो ये जो बचे हुए दस हजार का नुकसान हुआ है उसे दोनों पार्टनर्स पूरा करेंगे। Investment fluctuation Reserve में जब पैसा बच रहा था तब भी तो वो घर ले जा रहे थे ना, अभी जब पैसा ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो उसकी भरपाई कौन करेगा, जो पार्टनर्स हैं वो करेंगे। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल एंट्री होगी। क्या एंट्री होगी, इन ये सी वाला है, ठीक है ना, ये सी कंडीशन है क्योंकि यहाँ पर मोर देन है। ठीक है, investment fluctuation reserve account debit कितना था, बीस हजार, लेकिन वैल्यू कितनी गिरी है, तीस हजार, तो दस हजार रुपये और किससे लेंगे हम, रिवैल्यूएशन से। रिवैल्यूएशन का क्या मतलब है, दोनों पार्टनर्स अपने पास से दे रहे हैं, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट कितना, दस हजार, और टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट कितना, तीस हजार। ठीक है, अब जब ये पार्टनर्स अपने पास से जब पैसा देते हैं तो क्या एंट्री होती है, A's capital account debit to B's capital account debit To revaluation account. ये तो हमें आता ही है, हमने वर्कमैन कंपनसेशन Reserve में भी पढ़ा था, ठीक है। तो ये एंट्री जो होगी ये दस हज़ार की होगी, तो पाँच हज़ार ए देगा, पाँच हज़ार बी देगा और यहाँ पर हम दस हज़ार रुपये लिख देंगे। क्लियर हुआ ना? तो ये सिर्फ सेकंड वाले की कंडीशन बन रही है जब market value lower than the book value है, मतलब जो बुक वैल्यू से मार्केट वैल्यू कम है, ठीक है, पर कभी इतनी कम हो सकती है कि भैया investment fluctuation Reserve से भी ज़्यादा कम हो जाए, जैसे ये कंडीशन बनी है, या इतनी भी हो सकती है कि जितना investment fluctuation Reserve बना है उसी में पूरा हो जाए, या इतनी भी कम हो सकती है कि थोड़ा सा investment fluctuation Reserve से ले लो और बाकी बचा हुआ आपस में बांट लो। तो ये कौन सी कंडीशन हो गई? Market value is lower than the book value. अब इसमें एक कंडीशन और आती है, क्या आती है? When market value is more than the book value. मतलब क्या है? इन्वेस्टमेंट एक लाख बीस हजार का किया था, आज उसकी वैल्यू हो गई, हमने इन्वेस्टमेंट सॉरी एक लाख का किया था, आज उसकी वैल्यू हो गई एक लाख बीस हजार। तो बीस हजार रुपये तो ये पड़े ही हैं investment fluctuation Reserve के, और यहाँ पे भी बीस हजार रुपये ज़्यादा मिल गए क्योंकि एक लाख के इन्वेस्टमेंट में बीस हजार, तो ये दोनों बीस हजार रुपये, ये वाले और ये वाले, दोनों पार्टनर्स अपने पास ले जाएंगे। तो क्या एंट्री होगी? सबसे पहले तो मैं करूंगी investment fluctuation reserve account debit to A's capital account to B's capital account. तो कितना है ये? बीस हज़ार है, तो बीस हज़ार को दोनों अपने घर ले जाएंगे, दस हज़ार और दस हज़ार। चलो बढ़िया, खुश हैं। ये तो किसकी एंट्री हो गई? ये वाले बीस हज़ार की, जो हमने फर्स्ट वाले में भी करी थी। अब सेकंड एंट्री क्या होगी? जो ये बीस हज़ार हैं उसे भी पार्टनर अपने पास ले जाएंगे, तो क्या एंट्री होगी? Investment account debit to revaluation account. ये कौन से वाले बीस हज़ार की एंट्री हो रही है? ये वाले बीस हज़ार की, मतलब ये जो इन्वेस्टमेंट है उससे हमें पैसा मिला है ना, और जब पार्टनर अपने पास रख रहे हैं तो टू रिवैल्यूएशन अकाउंट करेंगे। इससे पहले जब पार्टनर्स अपने पास से पैसा दे रहे थे तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट किया था, यहाँ पर पार्टनर अपने पास घर में पैसा ले जा रहे हैं तो टू रिवैल्यूएशन अकाउंट करेंगे। तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट बीस हज़ार टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। अब ये जब टू रिवैल्यूएशन अकाउंट हुआ तो अब इनको जब अपने घर ले जाएंगे वो लोग तो ऊपर आ जाएगा revaluation to A's capital account To B's capital account. कितना हुआ यहाँ पर बीस हज़ार और आधा आधा ले जाएंगे दोनों भैया मजे में, ठीक है। तो ये हो गई इसकी एंट्री। तो यहाँ पर investment fluctuation reserve की तीन कंडीशन बनती हैं। थोड़ा सा ये टिपिकल हो जाता है कभी-कभी बच्चों के लिए समझने, वो या तो टीचर से समझने की कोशिश करते हैं या YouTube पर इसका अच्छा वीडियो ढूंढते हैं। कभी-कभी उन्हें अच्छे वीडियोस मिल भी जाते हैं, वो कभी-कभी वीडियो कुछ ऐसे होते हैं जो कंफ्यूज कर देते हैं। मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो, एक एक टॉपिक को अच्छे से समझने और समझाने की कोशिश की है। फिर भी यदि कोई डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, बाय बाय।